Dear students welcome to online classes तो क्लास फिफ्थ के लिए chapter number three major landform तो हमने मेजर लैंड फॉर्म को यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है आज। तो आज हम कुछ आंसर एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम टिक क्रॉस को डिस्कस करेंगे। तो आपको ये फायर कॉपी पे लिखना है। तो ए पर टिक द करेक्ट आंसर तो आपको क्या करना है, ये सेंटेंस पढ़ना है, उसके बाद जो हमें यहाँ पे जो ऑप्शन सही है उसको टिक लगाना है। The natural features on the earth are called जो हमारे नेचुरल फीचर्स है अर्थ पे, जैसे माउंटेन है प्लेट्यूस है और बहुत सारे फीचर्स है, उनको हम क्या कहा जाते हैं? सी तो नहीं हो सकता है, माउंटेन भी नहीं हो सकता है, डिज़र्ट भी नहीं हो सकता है, तो उनको हम क्या कहते हैं? लैंड फॉर्म कहते हैं। तो आपको क्या करना है, लैंड फॉर्म को यहाँ पे टिक लगाना है। तो तो सेकंड क्या कह रहा है, द रोकीस लाइस इन, जो हमारे रोकीस माउंटेन है वो कहाँ पे कहाँ पे पड़ते हैं? तो रोकीस तो एशिया में तो नहीं, एशिया में हमारे हिमालय से, तो नॉर्थ अमेरिका में हमारे रोकीस पाए जाते हैं। तो Rockies are lies in North America. So third, sand and silt deposit by river leads to a formation of, जब रिवर सैंड और सिल्ट को डिपॉजिट करते हैं रिवर के थ्रू तो वो क्या फॉर्मेशन क्या बनाते हैं? वो माउंटेन तो नहीं बनाते हैं, स्ट्रीम भी नहीं बनाते हैं, स्ट्रीम भी नहीं बनाते हैं, प्लेन्स बनाते हैं। तो प्लेन्स को आपको क्या करना है, टिक लगाना है। Dust storms are common in, जो हमारे डस्ट स्टॉर्म्स है अमूमन वो कहाँ पाए जाते हैं, वो कहाँ कॉमन है? माउंटेन में तो कोई डस्ट हमें देखने को नहीं मिलते हैं। तो डस्ट स्टॉर्म अमूमन कहाँ कॉमन है? वो डिजर्ट एरिया में। तो वहाँ पे रेत ही रेत है, वहाँ पे बहुत हवा चलते हैं, इसलिए हवा अपने साथ बहुत सारे रेत को ले जाते हैं। तो डस्ट स्टॉर्म अमूमन कॉमन का किस कहाँ के लिए है? डिजर्ट के लिए। तो हमारा last correct, tick the correct answer. In the middle course the river develop a loop called, जब रिवर अपने रैपिड को छोड़ के, अपने अपर कोर्स को छोड़ के जब वो मिडिल कोर्स में पहुँचते हैं, हमने कल कुछ स्टेप पढ़ा था, कुछ स्टेज पढ़ा था रिवर का, तो रिवर जो ही मिडिल कोर्स में पहुँचते हैं तो वो क्या बनाते हैं, एक लूप बनाते हैं। लूप किसे कहते हैं, इस डायग्राम को अच्छे से देखें। जब रिवर माउंटेन को छोड़ के प्लेन्स में विजिट होता है, वो प्लेन्स में पहुँचते हैं तो क्या बनाते हैं, वो एक लूप बनाते हैं। इसको हम क्या कहते हैं, लूप बनाते हैं। उसको हम क्या कहते हैं, मैंडर कहते हैं। तो हम जो हमारा मिडल कोर्स में रिवर क्या डेवलप करते हैं, एक लूप डेवलप करते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, मैंडर कहते हैं। सो ये हमारा यहाँ कंप्लीट होता है, टिक द करेक्ट आंसर। अब हम मैच द कॉलम करते हैं। तो मैच द कॉलम सबसे पहले हमें यहाँ क्या दिया गया है, प्लेट्यूस। तो प्लेट्यूस में हमें क्या देखने को मिलते हैं, सैंड ड्यू। तो आपको क्या करना है, प्लेट्यूस को यहाँ से सैंड ड्यू को मैच करना है। तो डिजर्ट में आपको, हाँ नो नो, प्लेट्यूस में आपको प्लेट्यूस किस टाइप का होता है, किस फॉर्म में होता है, प्लेट्यूस आपको टेबल फॉर्म में आएगा। तो आपको प्लेट्यूस को यहाँ से टेबल फॉर्म को, टेबल लैंड को टिक करना है। तो डिजर्ट में हमें क्या देखने को मिलता है, डिजर्ट में हमें सैंड ड्यू देखने को मिलता है। तो रिवर, रिवर माउंटेन से जब निकालते हैं तो वो रैपिड होता है। तो प्लेन्स में हमें, प्लेन्स में क्या देखने को मिलता है, लो लैंड एरिया। तो माउंटेन में हमें क्या मिलेंगे, माउंटेन में बहुत सारे पीक्स मिलेंगे। तो कुछ क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे हम इसके बाद। तो answer the following question, how are mountain useful to us. तो ये क्वेश्चन हमें बता रहा है माउंटेन हमारे लिए, हमारे लिए क्या फ़ायदा मंद है, कैसे फ़ायदा मंद है। तो क्वेश्चन को अच्छे से समझे और आंसर को देखिए।